हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों ये खड़ी हुई है आप लोगों के सामने ब्रांड न्यू raider 125 का ब्लू कलर। यार बहुत सारे लोग इसकी वीडियो डाल रहे थे, मैंने नोटिस नहीं किया कि ये कलर ऑप्शन आया था। अभी भाई दो तीन दिन हुआ है कि मतलब लोगों ने वीडियो डाली और मैं नोटिस किया कि हमारे यहाँ ये बाइक सबसे पहले आ गई थी। बट फिलहाल अभी मैंने टी वी एस का शोरूम विजिट नहीं किया था दीपावली की वजह से, सो मुझे पता नहीं था कि भाई ये कलर ऑप्शन आया है। सो आज की इस वीडियो में दोस्तों इस नए ब्लू कलर का कंप्लीट बात करने वाले हैं और क्या प्राइस आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या बजट आती है, सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल्स में आपको इस बाइक के बारे में बताने वाला हूँ। हालांकि कलर ऑप्शन काफ़ी अच्छा लग रहा है, आप देख पा रहे हैं दोस्तों कंपनी ने काफ़ी अच्छा कलर दिया है और जो ये ब्लू कलर, ये वाला ब्लू बहुत अच्छा है। जो पहले वाला ब्लू आता था वो थोड़ा डल डल लगता था, बट ये जो ब्लू कलर है वो आपको ज़्यादा बेहतर देखने को मिल जाता है। सो आज की इस वीडियो में इस कलर ऑप्शन के बारे में कंप्लीट बात करने वाले हैं। चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन पे आप तक पहुंचते रह सकें और आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में, आपको ये क्या प्राइस देखने को मिल रही है। जाहिर सी बात है यार, कोई भी चीज़ खरीदने वाले हैं, खरीदने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले अपने बजट के बारे में सोचते हैं कि हमारे पास पैसा कितना है। आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा दोस्तों, ये ब्लूटूथ वाला वेरिएंट है। जी हाँ, ये जो कलर है ये आपको ब्लूटूथ वाले वेरिएंट में देखने को मिलेगा, जो कि टी एफ टी डिस्प्ले के साथ में आती है। आप देख पा रहे हैं इसमें आपको काफ़ी अच्छा सा टी एफ टी डिस्प्ले देखने को मिलता है। तो इसका प्राइस जो है वो थोड़ा ज़्यादा रहता है। ये ex showroom price around one lakh two thousand rupees, एक लाख दो हज़ार रुपये के आसपास की जो है ये आपको एक्स रूम प्राइस देखने को मिलती है। फिलहाल On Road Price मैं मेंशन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि फिर आप लोग कमेंट करते कि भाई हमारे यहाँ प्राइस अलग है। देखिए हर एक स्टेट एंड सिटी में ऑलरेडी प्राइस अलग ही होता है, ठीक है। उसके बाद आप लोग कमेंट करते कि भाई आपने गलत प्राइस बताया है, ऐसा कुछ नहीं है। स्टेट एंड सिटी में जो है प्राइस हमेशा अलग होता है, आप इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये आपको एक्स रूम प्राइस देखने को मिल रही है इस रेट में और ये ब्लूटूथ के साथ में आएगा ये कलर ऑप्शन। बेस मॉडल में आपको ये कलर नहीं मिलेगा, ये भी आप ध्यान रखिए। थोड़ा कलर के बारे में बात करें तो आप देख पा रहे हैं ये प्योर यहाँ पे आपको ब्लू मिल रहा है, यहाँ पे थोड़ा ब्लैक कॉम्बिनेशन है, यहाँ पे आपको raider 125 की बैचिंग है, इंजन गार्ड आपको ब्लू मिल रहा है और फ्रंट मड गार्ड यहाँ पे आपको ब्लू देखने को मिल जाता है, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं इसके रिव्यू में। सबसे पहले इसकी फ्रंट लाइट में आते हैं। तो आप देख पा रहे हैं फ्रंट में आपको बाइक में सबसे पहले जो L E D D R L light है वो आपको देखने को मिलती है। ये इसकी L E D D R L light है जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। मेन लाइट में इसमें आपको फुली एल ई डी जो लाइट है वो आपको देखने को मिलेगा। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे fully L E D light company ने यहाँ पे ऑफर की है। जब तक मैं इसे ऑन नहीं करूँगा तब तक इसकी लाइट ऑन नहीं होगी, ठीक है। लेकिन लाइट की इल्यूमिनेशन जो विजिबिलिटी है वो आपको काफ़ी अच्छी खासी देखने को मिलती है। एक बार मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। गाड़ी हमारे गियर में है, पहले मैं इसे गियर से हटा लेता हूँ।
ठीक है, तो मेन लाइट में आपको यहाँ पे फुल एलईडी जो लाइट है इसमें देखने को मिल जाती है। I think इसमें पेट्रोल नहीं है, बट एक बार ट्राई करते हैं। हाँ, you can see यहाँ पे आपको फुली एलईडी जो लाइट है इसमें देखने को मिल रही है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। ठीक है, जो टर्न सिग्नल लैम्प है वो आपको फिलहाल बल्ब देखने को मिलेंगे। I hope आने वाले टाइम पे ये भी आपको एलईडी कंपनी दे देगी, अपडेट करती रहती है। बात करें फ्रंट सस्पेंशन के बारे में तो फ्रंट में इसमें आपको टेलीस्कोपिक फॉक्स देखने को मिलेंगे, बट सस्पेंशन इसकी काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके देते हैं। वहीं अगर टायर साइज़ के बारे में बात कर ले तो फ्रंट में इसमें आपको जो टायर साइज़ देखने को मिलते हैं वो मिलते हैं हंड्रेड एटी हंड्रेड के टायर साइज़ फ्रंट में देखने को मिलेंगे। ब्रेकिंग के बारे में बात कर ले, देखिए ब्रेकिंग में फ़िलहाल raider 125 में एबीएस का ऑप्शन नहीं है, ये नॉर्मल डिस्क के साथ में आती है। हालांकि 125 बाइक में I think ABS उतना कंपलसरी रखता भी नहीं है, बट हो सकता है कि आने वाले समय में कंपनी वो भी अपडेट दे दे। और इसमें आप लोगों को जो प्लेट साइज़ मिलती है फ्रंट में वो आपको देखने को मिलती है अराउंड प्लेट साइज़ जो है इसकी 240, 240 एम एम की जो प्लेट है कंपनी ने फ्रंट में यूज़ किया है। चलिए बात कर लेते हैं इसके इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। दोस्तों आपको बता दूं इंजन टाइप में इस व्हीकल में आपको 124 सीसी का 124.8 सीसी का air cooled four stroke three sorry three valve air cooled single cylinder जो इंजन है वो आपको इसमें देखने को मिल जाता है। बात करें इसके पावर एंड टॉर्क के बारे में, ये मैक्सिमम पावर में लगभग 11.2 के आसपास का पीएस पावर जनरेट करती है। मैं 11.2 के आसपास का जो टॉर्क है वो भी आपको इस बाइक में देखने को मिल रहा है। मतलब इसमें आपको पावर एंड जो टॉर्क है 125 सेगमेंट के हिसाब से काफ़ी अच्छी पावर एंड काफ़ी अच्छी जो टॉर्क है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। दोस्तों आपको बता दूं फ्यूल सिस्टम में इसमें आपको एफआई देखने को मिलता है, जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। कूलिंग सिस्टम में एयर एंड ऑयल कूलिंग जो इंजन है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। साथ में आपको बता दूं ये पाँच गियर के साथ में आती है। बोर साइज़ 53.5 mm की है, स्ट्रोक साइज़ 55.5 mm की है। साथ में आपको थ्री वॉल्व इंजन इसमें देखने को मिलता है। वेट मल्टीप्लेज क्लच के साथ में ये बाइक आती है। इंडियन मार्केट में raider 125 एक लौती ऐसी बाइक है जिसमें आपको थ्री वॉल्व इंजन मिलता है। या तो आपको टू वॉल्व मिलेगा या तो आपको फोर वॉल्व मिलेगा, बट ये टीवीएस की अपनी टेक्नोलॉजी है। ठीक है, तो ये था दोस्तों इस बाइक का कंप्लीट इंजन स्पेसिफिकेशन। जैसे आपने देखा कि आपको एक बहुत बेहतरीन बाइक आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। बात करें इसके माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में, दोस्तों ये बाइक मिनिमम आपको 60 टू 65 के आसपास का माइलेज इजीली ऑफर कर देती है। और जीरो टू सिक्सटी में इसको लगभग 5.9 सेकेंड लगते हैं। टॉप स्पीड आपको इसकी 100 किलोमीटर पर आवर के आसपास की देखने को मिलती है, ऐसा कंपनी क्लेम करती है। बट मैंने देखा भाई इसकी टॉप स्पीड 110 115 प्लस हमें टॉप स्पीड इसकी देखने को मिल जाती है। जी हाँ, इसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है। अब आते हैं इसके रियर प्रोफाइल में। सबसे पहले आप देख पा रहे हैं रियर में आपको इसमें जो टायर साइज़ देखने को मिलता है वो मिलता है ट्यूबलेस टायर का 190। रियर में आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिलेगा। ये बाइक का एग्जॉस्ट है जो कि काफ़ी बेसी साउंड करता है। रियर में आपको मोनोशॉक सस्पेंशन इसमें देखने को मिल जाएंगे।
टेल लाइट में दोस्तों इसमें आपको एलईडी टेल लाइट देखने को मिलती है, देख पा रहे हैं। यहाँ पे कंपनी ने एलईडी टेल लाइट यहाँ पे यूज़ किया है। यहाँ पे आपको एक टीवीएस की बैचिंग भी देखने को मिलती है। इसमें आपको जो लेडीज़ फुटरेस्ट दोस्तों वो भी आपको देखने को मिलेगा। ये रियर फुटरेस्ट है, इसकी क्वालिटी भी काफ़ी सुपर्ब है। उसके बाद आप सी सीट देख पा रहे हैं, यहाँ पे स्प्लिट सीट देती है कंपनी, वन एंड टू दो पार्ट में सीट है। और एक चीज़ मैंने नोटिस किया है कि यार इसकी जो फोम है भाई बहुत ज़्यादा स्मूथ है, आप काफ़ी कंफर्टेबल राइड इसे कर पाएंगे। पिलियन के लिए भी और राइडर के लिए भी ये काफ़ी कंफर्टेबल बाइक हमें देखने को मिलती है। ये बाइक के जो ग्रैब रेल्स है ये भी आपको काफ़ी प्रीमियम और काफ़ी अच्छी क्वालिटी देखने को मिलेंगे। ये व्हीकल का टैंक है जो कि आपको टैंक काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको ई ट्वेंटी की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। बात करते हैं हम इसके स्पीडोमीटर के बारे में। सबसे पहले आप की देख लीजिए, कुछ इस टाइप का की आपको बाइक में देखने को मिलता है, देख पा रहे हैं टीवीएस की ब्रांडिंग है, लोगो है, ठीक है। ऑन करते हैं स्पीडोमीटर। स्पीडोमीटर अगर आप देखें स्पीडोमीटर अगर आप देखें तो यहाँ पे आपको इसमें टीएफटी डिस्प्ले देखने को मिलता है। जहाँ तक मुझे पता है 125 सेगमेंट में raider 125 एक लौती ऐसी बाइक है जिसमें आपको टीएफटी डिस्प्ले देखने को मिल रहा है। कोई और कंपनी, कोई और ब्रांड 125 बाइक में किसी में भी टीएफटी डिस्प्ले नहीं देती सिवाय TVS Raider 125 की। तो भाई बहुत बड़ी बात है ये। फीचर्स के बारे में बात कर ले तो काफ़ी सारे फीचर है। ये इसका आप देख पा रहे हैं गियर इंडिकेटर है, मैं गियर लगाता हूँ, ये देखिए वन गियर आ गया। ये टेकोमीटर है जिसे आरपीएम मीटर कहते हैं। ये फ्यूल इंडिकेटर है, ये एवरेज स्पीड है, ये ओडोमीटर है। यहाँ पे आपको क्लॉक भी देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको ट्रिप ए ट्रिप बी भी बाइक में देखने को मिलेगा। और स्पीडोमीटर जो आप देख पा रहे हैं इसका जो लुक है भाई वो काफ़ी प्रीमियम लगता है। यहाँ पे आपको बाइक में जो चार्जिंग पॉइंट है ये भी आपको देखने को मिलेगा, देख पा रहे हैं चार्जिंग पॉइंट का भी जो ऑप्शन है कंपनी ने दिया है। स्पीडोमीटर में चेंज करके देखते हैं और क्या क्या चीज़ें हैं। यहाँ से मेन्यू है, एवरेज स्पीड, यहाँ से मेन्यू में जाते हैं, ठीक है, रेंज है, एवरेज माइलेज है, trip one, trip B, range, ये सारे फीचर मिलेंगे। और इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी देखने को मिलता है। और ये क्लॉक है। स्पीडोमीटर में फीचर में this is pass assist, low beam, high beam, turn single lap, ये हॉर्न है। यहाँ पे आपको इको एंड पावर का मोड देखने को मिलता है। पावर एंड इको में मोड जो स्पीडोमीटर है वो भी चेंज होता है, देख पा रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको एक सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है, ठीक है। और भाई इसके लीवर क्वालिटी देखिए राइडर की, ये भी बहुत प्रीमियम मुझे लगती है। बात कर ले इसके डिमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में, क्या सीट हाइट है, क्या वेट है, मैं आपको बता देता हूँ। जाहिर सी बात है जो सीट हाइट है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट रखती है। इसकी जो सीट हाइट है दोस्तों वो 780 एम एम की है। बाइक की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो है लगभग 180 एम एम की। ओवरऑल जो हाइट है वो 1028 एम एम की है। कर्व वेट 123 के जी का है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको 10 लीटर के आसपास की देखने को मिल जाती है। सो ये तो दोस्तों brand new TVS Raider 125 का कंप्लीट स्पेसिफिकेशन रिव्यू जो कि नया ब्लू कलर है। अब आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये कलर ऑप्शन कैसा लगा। उम्मीद करता हूँ एक छोटी सी वीडियो दोस्तों अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलता है फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।